Hello friends, welcome to my Study Fit Of Physical Education channel. दोस्तों, आज मैं आपको उत्तराखंड_LTgrade जो असिस्टेंट टीचर है वो Physical Education के syllabus क्या है, एग्ज़ाम कब होगा, एडमिट कार्ड कब जारी होगा, कितना समय रहेगा, क्या नेगेटिव मार्किंग रहेगी या नहीं रहेगी, इन सभी प्रश्नों का जवाब इस वीडियो में आप सबको मिलेगा। और परीक्षा ऑनलाइन होगी कि ऑफलाइन मोड में, सभी क्वेश्चंस को जानने के लिए शुरू से लास्ट तक वीडियो देखिएगा। एंड दोस्तों, जैसा कि बीपीएससी टीआरई 3 का जो एग्जाम आप Physical Education का दे के आए हैं दोस्तों, वो एक पैटर्न के आधार पर बीपीएससी पूछा था एग्जाम, जिसमें से 8-10 क्वेश्चन जो है आपके करंट से आ गए थे। उसके अलावा जो एक स्टेटमेंट्स बेस पे क्वेश्चन था दोस्तों, आपको समझदारी बेस पे था, जो भी आपने अच्छे से प्रैक्टिस किया होगा और थ्योरी पढ़े होंगे तो ज़रूर आप समझदारी के बेस पे सही आंसर टिक किए होंगे। तो दोस्तों, जैसा कि अब आपने एग्ज़ाम तो दे दिया है और जैसा भी एग्ज़ाम गया होगा उसको चिंता में आप मत रहिए और अपना देखिए कि क्या मेरा हो सकता है या नहीं, फिर भी आप तैयारी में लग जाइए टीआरई 4 के एंड जो भी और अदर एग्जाम्स हैं, क्योंकि दोस्तों बैठे रहने से काम नहीं चलेगा, कोई ना कोई सीट आपको लेना ही है। तो इसमें टीआरई 3 में जो थे सीट बहुत कम ही था Physical Education का, तो उसमें जितना सीट था उतना ही सेलेक्ट होंगे, उसके अलावा तो बाहर होंगे ही। तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आप पूरे शिद्दत से फिर से अच्छे से तैयारी करने में लग जाइए और कहीं ना कहीं आपको सीट लेना ही है, चाहे मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, उत-, उत्तराखंड, कहीं भी आपको लेना ही है। तो आप अभी एक और मौका है टीआरई 4 का, और टीआरई 4 अवश्य होगा क्योंकि चुनाव है 2025 में विधानसभा का, तो अवश्य होगा। तो चलते हैं, आज हम जानेंगे उत्तराखंड_LTgrade के बारे में। तो दोस्तों, उत्तराखंड_LTgrade का जो एग्जाम होगा वो 18 अगस्त को संपन्न होगा, ठीक है। 18 अगस्त को आपका एग्जाम संपन्न होगा एंड परीक्षा जो है ऑफलाइन मोड में होगा और 2 घंटे का आपको समय दिया जाएगा और कुल क्वेश्चन रहेंगे 100, ठीक है। कुल 100 क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें 30 क्वेश्चन आपका आर्ट ऑफ टीचिंग यानी टीचिंग कला से होगा और 70 क्वेश्चन आपके Physical Education के होंगे और 1/4 अंक की नेगेटिव मार्किंग भी है। एंड एडमिट कार्ड जो है अगस्त के पहले सप्ताह में जारी होगा। ये इंफॉर्मेशन आपको मैं दे दी। अब मैं कुछ बात कर लेती हूँ syllabus के बारे में। दोस्तों, यहाँ पे syllabus आपका है जो सभी एग्जाम्स का syllabus होता है, Physical Education का सेम होता है। यहाँ भी आपका syllabus में history and fundamental of Physical Education, जिसमें नेचर, स्कोप एंड सिग्निफिकेंस दिया हुआ है। तो ये सब तो मैं आपको थ्योरी सेशन पढ़ा चुकी हूँ, बट मैं अब जो भी टाइम बचा हुआ है 18 दिन का इधर उधर और यहाँ पे 7-8 दिन का, पूरा मैं शुरू से लास्ट तक प्रैक्टिस कराने की पूरी कोशिश करूँगी।
एंड दूसरा anatomy and physiology in physical education. तो एनाटॉमी फिजियोलॉजी की लॉजी की जो थ्योरी सेशन है मैंने अच्छे से पढ़ाया हुआ है दोस्तों, कोई भी सेशन और जो मैंने प्रैक्टिस कराया हुआ है सभी में मैंने अच्छे से कराया हुआ है जो भी है एनाटॉमी फिजियोलॉजी का। फिर भी मैं एक एक जो सिलेबस है आपका उत्तराखंड का उसके अनुसार सिलेबस के अकॉर्डिंग एक एक टॉपिक को अच्छे से मैं आपको कवर कराऊंगी। एंड तीसरा है हेल्थ एजुकेशन। तो हेल्थ एजुकेशन के अंतर्गत आपका जो भी है बैलेंस डाइट, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण, जल, इन सभी के बारे में आपको अच्छे से पढ़ना होगा। स्पोर्ट ट्रेनिंग दोस्तों, जिसमें आपका health related physical fitness and motor skill related physical fitness, जिसके अंतर्गत आपका strength, endurance, flexibility, speed, coordination, body composition and muscles endurance, muscles strength and आपका कार्डियो रेस्पिरेटरी एंड्योरेंस, ये सभी चीज़ें आ जाएंगी। एंड किनसियोलॉजी एंड बायोमैकेनिक्स, दोस्तों किनसियोलॉजी बायोमैकेनिक्स के सभी पार्ट को मैंने थ्योरी सेशन अच्छे से पढ़ाया हुआ है और जो मैंने बताया है उससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आता है कभी भी। और इसका मैं जो एमसीक्यू प्रैक्टिस इतना अच्छे से करा दूंगी, चाहे उत्तोलक हो, न्यूटन्स लॉ हो, पैराबोलिक हो, ट्रेजेक्ट्री हो, संतुलन हो एंड सेंट्रल ग्रेविटी पॉइंट हो एंड ज्वाइंट हो एंड मोमेंट्स हो, प्लेन एंड एक्सिस हो, सभी चीज़ों के बारे में मैंने अच्छे से पढ़ाया हुआ है। इसका एमसीक्यू मैंने मैं फिर से आपको प्रैक्टिस करा दूंगी। And test and measurement, test and measurement के अंतर्गत जितने भी टॉपिक हैं मैंने उसको भी थ्योरी सेशन में अच्छे से कवर कराया हुआ है। आप थ्योरी सेशन पे जाइए और पढ़िए और इसका मैं प्रैक्टिस भी करा दूंगी। प्रैक्टिस पहले से मैं B P S C T I two में, थ्री में सभी चीज़ों पर कराया हुआ है। एंड स्पोर्ट्स साइकोलॉजी, खेल मनोविज्ञान के अंतर्गत दोस्तों मैंने अच्छे से खेल मनोविज्ञान को जो है थ्योरी सेशन कवर कराया हुआ है। फिर भी मैं सभी टॉपिक को एमसीक्यू के माध्यम से पूरा करने की पूरी कोशिश करूंगी। ऑफिशिएटिंग एंड कोचिंग, इसका दोस्तों को जो है ऑफिशिएटिंग और कोचिंग का मैं ज़्यादा वीडियो नहीं बनाई हूँ, फिर भी इस पर भी बनाने की कोशिश करूँगी। तो दोस्तों जैसा कि आपका 18 अगस्त को एग्जाम है, तो कल से वीडियो आपको रेगुलर मिलेगा उत्तराखंड के लिए। और यही नहीं कि ये उत्तराखंड वाले ही देखेंगे, जितने भी physical education एग्जाम से रिलेटेड तैयारी कर रहे हैं सभी के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, चाहे एमपी वर्ग टू हो, चाहे कोई भी एग्जाम हो, तो सभी का यही सिलेबस है। एंड दोस्तों कल मैं आपको जो 2018 में एल टी ग्रेड का एग्जाम हुआ था तो उसका मैं जो 70 क्वेश्चन है उसका मैं वीडियो अपलोड करूंगी। तो दोस्तों डेली बेसिस से मेरे साथ बने रहिए। और जो भी कल एग्जाम हुआ है 21 अगस्त को B P S C T R E three का, उसका भी मैं क्वेश्चन सॉल्व कराने की कोशिश करूंगी और क्या पूछा है ये देखा जाएगा। तो दोस्तों जैसा कि आप रेडी रहिए, मैं डेली बेसिस पर आपको वीडियो प्रोवाइड कराऊंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।